Hello student, welcome to mind calculation. मैं आपका मैथ्स एक्सपर्ट तूफान पॉल। आज आप लोगों को बताऊंगा class8 का टॉपिक Rationalnumbers, जो कि आपका एनसीईआरटी बेस्ड है। ये आपका चैप्टर नंबर 1 पे है। देखो बच्चों, जो भी इस चैनल पे नए हैं वो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि Rationalnumbers का जो आपका सब टॉपिक, जो रैशनल नंबर में जो जो पढ़ना है उसका पूरा ओवरव्यू देख लेते हैं। साथ में हम लोग देखेंगे कि Rationalnumbers क्या होते हैं और उसका प्रॉपर्टीज़ क्या होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इस चैप्टर का ओवरव्यू देख लेते हैं कि आप लोगों को इस चैप्टर में पढ़ना क्या-क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक Rationalnumbers. तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट वाइज उसका टॉपिक, सब टॉपिक देख लेते हैं कि आप लोग इस टॉपिक में पढ़ना क्या-क्या है। तो सबसे पहले आप लोगों को टाइप्स ऑफ नंबर्स पढ़ना है, मतलब कि नंबर सिस्टम में कौन-कौन से नंबर्स आते हैं, तो उस नंबर के साथ रैशनल नंबर का क्या रिलेशन है वो जानना है। जैसे कि आपका natural Numbers हो गए, हो गए, whole Numbers हो गए, integers हो गया, साथ में Rationalnumbers हो गया, इरेशनल्स हो गया, रियल नंबर्स हो गया। ये पूरा टाइप्स ऑफ नंबर्स में पढ़ना है। तो हम लोग को क्या देखना है कि रैशनल नंबर किसको बोलते हैं, उस रैशनल नंबर के साथ जो हम लोग पढ़ चुके हैं नंबर सिस्टम में उसके साथ वो क्या रिलेशन बनाता है। ठीक है, तो टाइप्स ऑफ नंबर्स में उसको पढ़ेंगे कि रैशनल नंबर किसको बोलते हैं, उसका डेफिनेशन को अच्छे से जानेंगे, कौन-कौन से नंबर जो कि आपका Rationalnumbers हैं वो हम लोग कैसे रिलेट करेंगे integers के साथ, कैसे रिलेट करेंगे आपका whole Numbers natural नंबर के साथ, हम लोग कौन-कौन सा नंबर नंबर्स है जो कि रैशनल नंबर नहीं है तो उसको कौन सा नंबर्स बोलेंगे। ठीक है, ये हम लोग सब जानेंगे टाइप्स ऑफ नंबर्स में। ठीक है, तो इसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि सेकेंड सब टॉपिक आप लोगों को पढ़ना क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ रैशनल नंबर, मतलब Rationalnumbers का प्रॉपर्टीज क्या है। प्रॉपर्टीज मतलब गुण होता है। ठीक है, तो मतलब Rationalnumbers का गुण क्या क्या है, मतलब कोई भी दो रैशनल नंबर है उसके साथ हम लोग क्या करेंगे, क्या ऑपरेटर लगाएंगे कि वो क्या रैशनल नंबर निकलेगा या दूसरा नंबर निकलेगा, हम लोग देखेंगे प्रॉपर्टीज में। इसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, addition and multiplication of rational numbers, मतलब कोई भी दो रैशनल नंबर है उसको ऐड करेंगे या मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, तो वो क्या रैशनल नंबर निकलेगा, तो ये निकलेगा तो हम लोग उस प्रॉपर्टीज, ये सब पूरा प्रॉपर्टीज के अंदर आता है, आता है। एडिशन और मल्टीप्लिकेशन दोनों किसके अंदर आ जाएगा, इस प्रॉपर्टीज के अंदर आ जाएगा। पहले तो प्रॉपर्टीज को अच्छे से क्लियर करेंगे, उसके बाद उसका जो एडिशन और मल्टीप्लिकेशन का पार्ट है और अच्छे से उसको क्लियर करेंगे। इसीलिए मैं अलग-अलग लिख दिया हूँ। ठीक है, समझ में आ रहा है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, इसका जो नेक्स्ट सब टॉपिक है एडिटिव आइडेंटिटी और एडिटिव इनवर्स। मतलब कोई भी Rationalnumbers है उसका एडिटिव आइडेंटिटी क्या होता है और एडिटिव इनवर्स क्या होता है। ये भी आपका किसके अंदर आ जाएगा, ये भी आपका प्रॉपर्टीज के अंदर आ जाएगा। प्रॉपर्टीज के अंदर आपका ये भी टॉपिक आ, सब टॉपिक आ जाएगा और ये भी सब टॉपिक आ जाएगा। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। ये भी आपका सब टॉपिक जो है इस प्रॉपर्टीज के अंदर आ जाएगा। हम लोग क्या देखेंगे, कोई भी रैशनल नंबर है उसका मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होता है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है।
मतलब ये जो आपका दो सब टोटल आपके तीन सब टॉपिक हैं, आपका addition multi and multiplication of rational numbers, additive identity और एडिटिव इनवर्स, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, ये तीनों इस प्रॉपर्टीज़ के अंदर आ जाएंगे। प्रॉपर्टीज ऑफ रैशनल नंबर जो है इसके अंदर ए भी आ जाएगा और ए भी आ जाएगा और ए भी आ जाएगा, ठीक है। मतलब आपका तीनों ए बी, ए वाला टॉपिक, ए वाला टॉपिक और ए वाला टॉपिक तीनों आपका किसके अंदर आ जाएंगे, प्रॉपर्टीज़ के अंदर आ जाएंगे, क्योंकि प्रॉपर्टीज़ में ये आपका तीन जो है मेन पार्ट है, इसी को अलग अलग करके मैं लिख दिया हूँ, ठीक है। तो समझ में आ रहा है। तो प्रॉपर्टीज़ को तो अच्छे से क्लियर करेंगे। प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज मतलब क्या होता है, गुण होता है। कोई भी रैशनल नंबर का मेन पार्ट होता है उसका प्रॉपर्टी, वो किसके साथ क्या रिलेशन बनाता है, रिलेशन को किस तरह से डिफाइन करते हैं, साथ में वो जो रिलेशन है उसमें जो ऑपरेटर यूज करते हैं, उस ऑपरेटर, कोई भी दो रैशनल नंबर है बीच में जो ऑपरेटर यूज करेंगे क्या वो रैशनल नंबर निकलेगा या नहीं निकलेगा, वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होते हैं, एडिटिव आइडेंटिटी क्या होते हैं, एडिटिव इनवर्स क्या होते हैं। उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे कि rationalnumbers को नंबर लाइन में कैसे लिखा जाता है। कोई भी रैशनल नंबर है उसको हम लोग नंबर लाइन में कैसे लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे कि Rationalnumbers ग्रेटर और स्मॉलर, मतलब कौन सा रैशनल नंबर, कोई भी दो रैशनल नंबर है तो उस दो रैशनल नंबर में कैसे हम लोग उस दो रैशनल नंबर, रैशनल नंबर में से ग्रेटर रैशनल नंबर निकालेंगे या स्मॉलर रैशनल नंबर निकालेंगे, ठीक है। या तो दो से ज़्यादा भी रह सकता है, तीन चार पाँच, जैसे मान लो एक rational number one by two, दूसरा नंबर है आपका थ्री बाई फाइव, आपका वन बाई टू और थ्री बाई फाइव, ये दो रैशनल नंबर है। तो इसमें बताओ कि दोनों रैशनल नंबर्स में सबसे बड़ा रैशनल नंबर कौन सा है, कौन सा होगा। इसमें क्रॉस मल्टी, इसको हम लोग देखेंगे, ठीक है, कैसे किस तरह से बनाएंगे वो हम लोग चेक करेंगे। इसका मेथड है, दो मेथड से हम लोग चेक करेंगे कि कौन सा रैशनल नंबर बड़ा है, कौन सा रैशनल नंबर छोटा है, ठीक है। तो इसमें जैसे फाइव वन जा फाइव, इसमें फाइव लिखा जाता है, थ्री टू जा सिक्स, इसमें सिक्स हो जाएगा, जैसे कि आपका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो जो बड़ा नंबर्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो थ्री बाई फाइव बड़ा होगा। हम लोग चेक करेंगे इसका, इस सब टॉपिक में इसको अच्छे से क्लियर करेंगे। तो Rationalnumbers ग्रेटर और स्मॉलर, कौन सा दो रैशनल नंबर है उसमें से उस दो रैशनल नंबर में से कौन सा ग्रेटर रैशनल नंबर्स है और कौन सा आपका स्मॉलर रैशनल नंबर है, उसमें से चेक करेंगे। उसके बाद क्या देखेंगे कि कोई भी दो Rationalnumbers है उस दो रैशनल नंबर के बीच नंबर ऑफ रैशनल नंबर कैसे निकालेंगे, ठीक है। कोई दो रैशनल नंबर है उसके बीच एक रैशनल नंबर कैसे निकालेंगे या एक से ज़्यादा, मान लो कोई दो रैशनल नंबर दे दिया है उसमें से बोल देगा आपको पांच रैशनल नंबर निकालो उसके बीच में, जैसे कि अभी हम एक क्वेश्चन वो देखे थे वन बाई टू और थ्री बाई फाइव, इसके बीच में जी पांच रैशनल नंबर निकालने बोलेगा तो कैसे निकालेंगे, हम लोग इस सब टॉपिक में उसको देखेंगे कि rational numbers between two numbers, ठीक है, टू rationalnumbers, दो rationalnumbers के बीच कैसे रैशनल नंबर निकाला जाता है, हम लोग इसमें क्लियर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं टाइप्स ऑफ नंबर्स, जो कि आपका जानना है कि नंबर सिस्टम ये आप लोग पढ़ चुके हो पहले से, ठीक है, ये आप लोग सबसे पहले पढ़ चुके हो कि टाइप्स ऑफ नंबर्स में natural नंबर क्या होते हैं, wholenumbers क्या होते हैं, integers क्या होते हैं, rational नंबर क्या होते हैं, irrational नंबर क्या होते हैं, रियल नंबर्स क्या होते हैं, इमेजिनरी और कॉम्प्लेक्स नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है। सबसे पहले आप लोगों को natural नंबर से irrational नंबर तक जानना है, रियल नंबर्स, इमेजिनरी नंबर और कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है। ये आप लोगों का टॉपिक में है ही नहीं, क्योंकि फिर भी हम मैं बता दूंगा कि नंबर्स क्या होते हैं, क्योंकि ये आपको क्लास नाइन और टेन, टेंथ में पढ़ना है, real numbers, imaginary number, complex number, ठीक है, नाइन, टेन और इलेवन के टॉपिक में ये पूरा तो आ जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग natural नंबर का बात करते हैं। तो टाइप्स ऑफ नंबर में सबसे पहले आप लोग natural numbers पढ़ोगे, उसके बाद wholenumbers पढ़ोगे, उसके बाद integers पढ़ोगे, फिर क्या देखेंगे कि रैशनल नंबर के साथ इस तीनों का रिलेशन कैसा है वो हम लोग देखेंगे। rational नंबर किसको बोलते हैं वो हम लोग देखेंगे। उसके साथ हम लोग क्या देखेंगे कि irrational नंबर किसको बोलते हैं। फिर भी उसके बाद हम लोग real number, imaginary, complex number को थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं natural नंबर के बारे में। ये आप लोग जानते हो, क्लास सिक्स में पढ़े हो कि natural नंबर क्या होते हैं, कि वैसे नंबर जो होता है आपका स्टार्ट से, स्टार्ट्स फ्रॉम वन, ठीक है, number starts from one are called natural numbers. ऐसा नंबर जो कि वन से स्टार्ट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, natural नंबर बोलते हैं। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, किस क्या वो है आपका, ये natural numbers है जो कि वन से स्टार्ट होता है, वन टू थ्री फोर फाइव एक ही इनफाइनाइट तक चलता है। हंड्रेड भी आपका natural numbers हो गया, टू हंड्रेड natural नंबर हो गया, वन थाउजेंड आपका क्या है natural नंबर हो गया, अब लाखों करोड़ों तक जाएगा, वो आपका पॉजिटिव नंबर्स होंगे। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि सबसे स्मॉलेस्ट natural नंबर क्या होता है, वन ही होता है, क्योंकि वन से स्टार्ट होता है तो स्मॉलेस्ट natural नंबर ऑब्वियसली क्या होगा, वन ही होगा, ठीक है। तो हम लोग ये भी समझ गए कि natural नंबर क्या होता है, ये आप लोग क्लास सिक्स में ऑलरेडी पढ़ चुके हो, ठीक है। तो हम लोग नेक्स्ट देखते हैं कि wholenumbers क्या होते हैं। होल नंबर किसको बोलते हैं, ये भी आप लोग क्लास सेवन में पढ़े हो। Numbers which starts from zero, वैसे नंबर जो कि आपका जीरो के साथ, जीरो से स्टार्ट हो, मतलब natural नंबर के साथ हम लोग जीरो को इंक्लूड कर देंगे तो आपको क्या बन जाएगा, होल नंबर बन जाएगा। वैसा नंबर जो जीरो से स्टार्ट होता है, zero one two three four dot dot infinite तक, ठीक है। मतलब आपका सबसे स्मॉलेस्ट होल नंबर कौन सा है, जीरो है।
जैसे हम लोग अभी पढ़े थे स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर क्या है आपका, वन है, क्योंकि वन से स्टार्ट होता था, इसीलिए सबसे पहले स्मॉलेस्ट होल नंबर क्या है, जीरो है, जीरो से स्टार्ट होता है। अब हम लोग क्या देखें कि all natural numbers are whole number, मतलब आपका जो नेचुरल नंबर है, जितने से नेचुरल नंबर है वो अब किसके अंदर आ जाएंगे, पूरा होल नंबर के अंदर आ जाएगा। मतलब आपका नेचुरल नंबर के साथ हम लोग यदि जीरो इंक्लूड कर देते हैं तो पूरा तो होल नंबर बन जाता है, सिर्फ जीरो ही एक ऐसा नंबर है और तो कोई नंबर इसमें इंक्लूड नहीं कर रहे हैं ना, पूरा नेचुरल नंबर के साथ जीरो यदि इंक्लूड कर देते हैं तो आपको क्या बनता है, वो होल नंबर बन जाता है। तो हम लोग क्या देखें कि all natural numbers are whole number but all whole numbers are not a natural number, क्योंकि इसमें जीरो इंक्लूड इंक्लूड करेंगे तभी, नेचुरल नंबर के साथ जीरो इंक्लूड करेंगे तभी आपका होल नंबर बनेगा ना। ये तो आप लोग क्लास सेवन में भी पढ़े हो, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या देखेंगे कि इंटीजर क्या होता है। ये भी आप लोग क्लास सेवन में पढ़े हो कि इंटीजर हम लोग किसको बोलते हैं, कोई भी होल नंबर के साथ नेगेटिव नंबर्स को ऐड कर दो, आपको क्या बन जाएगा, integers बन जाएगा। Positive and negative numbers are called integers. जितने सारे पॉजिटिव नंबर्स और नेगेटिव नंबर्स हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, integers बोलते हैं। जैसे कि आपका माइनस वन माइनस टू आपको क्या है, इसको जो है आपका हम लोग नेगेटिव इंटीजर बोल सकते हैं। जीरो से लेफ्ट तरफ जो भी नंबर्स हैं वो आपका क्या है, नेगेटिव नंबर्स हैं। Minus one, minus two, minus three, minus four, dot dot infinite तक जाएगा। ये आपका क्या है, नेगेटिव integers है। जीरो से राइट तरफ वो कौन सा नंबर्स हैं, वन टू थ्री फोर, ये पॉजिटिव है। जो आपको नेगेटिव है उसका पॉजिटिव फॉर्म क्या है, one two three four five है। ये इसको हम लोग क्या बोलेंगे, पॉजिटिव integers. ये हम लोग क्लास सेवन में पहले से डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो हम लोग जीरो आपका क्या है, जीरो ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, वो आपका इंटीजर ही है, बट वो पॉजिटिव भी नहीं है और नेगेटिव भी नहीं है, वो आपका न्यूट्रल पार्ट है, ठीक है। तो जीरो आपका क्या है, ना नेगेटिव, वो अपना खुद का दुनिया होता है। जीरो आपका, जीरो आपका खुद का दुनिया में वो जीता है, ना नेगेटिव के तरफ जीता है ना पॉजिटिव के तरफ जीता है, ठीक है। तो हम लोग क्या देखें कि integers क्या होते हैं कि उसमें आपका नेगेटिव पॉजिटिव नंबर्स दोनों आ जाते हैं, साथ में आपका जितने सारे हम लोग इसमें ये देख सकते हैं कि पूरा whole numbers are integers, all whole numbers are integers, ठीक है, but all integers are not a whole number. हम लोग क्या देखें कि जो नेचुरल नंबर था, ऑल नेचुरल नंबर जो है किसके अंदर जाता था, होल नंबर के अंदर आ जाता था, ठीक है। फिर हम लोग क्या देखें कि पूरा जो होल नंबर है, पूरा जो होल नंबर है वो किसके अंदर आ जाएगा, इंटीजर के अंदर आ जाएगा, जिसको हम लोग जेड से भी नोट करते हैं, ठीक है। जेड मीन्स इंटीजर है, या आई से भी नोट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपका पूरा integers के अंदर होल नंबर भी आ जाएगा, नेचुरल नंबर भी आ जाएगा। ये क्वेश्चन आता है कि all natural number are integers, yes, all natural number are integer, all whole number are integers, yes, all whole number are integers. साथ में हम लोग क्या देखें कि All integer whole number? No, all integers not a whole number, because zero से जो लेफ्ट तरफ नंबर्स आ जाएंगे वो नेगेटिव नंबर्स आ जाएंगे ना। जीरो के बाद राइट राइट तरफ है वो आपका पूरा wholenumbers है। जीरो से स्टार्ट होकर आपका जितने सारे पॉजिटिव नंबर्स है आपका wholenumbers है, बट जीरो से जो राइट नंबर्स लेफ्ट तरफ आएंगे वो आपका नेगेटिव नंबर्स भी आएंगे ना। integers में आपका नेगेटिव पॉजिटिव दोनों नंबर्स रहेंगे, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, integers बोलेंगे। तो ये आप लोग क्लास सेवन में भी ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं हम लोग। देखो इसके बाद जो नंबर्स आता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Rationalnumbers, ठीक है। तो रैशनल नंबर किसको बोलते हैं वो जान लेते हैं। Numbers which can be written in P by Q from here Q not equal to zero. वैसे नंबर्स जो कि हम लोग पी बाई क्यू फॉर्म में लिखते हैं और कभी भी Q not equal to zero होता है, ठीक है, नॉट इक्वल टू आपका जीरो होगा। और पी और क्यू दोनों क्या होंगे आपका, वेयर, यहाँ पे और एक चीज लिख दो कि where P and Q are integer, P and Q are integers. हमेशा क्या होगा, पी और क्यू दोनों क्या होंगे आपके integers होंगे, समझ में आ रहा है। बट क्यू कभी भी जीरो नहीं होगा, मतलब जीरो को छोड़ करके बाकी कोई भी integers हो सकता है क्यू में, ठीक है। बट पी में आपका कोई भी इंटीजर हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, कोई भी दुनिया में कोई भी integers पी में ले सकते हैं, बट क्यू में आपका कोई भी इंटीजर लोगे बट जीरो को छोड़ना होगा, ठीक है। तो आपको वो क्या, कौन सा नंबर आ जाएगा, रैशनल नंबर आ जाएगा। तो हम लोग देखते हैं एग्जाम्पल्स, जैसे कि टू बाई थ्री लिखे हैं, वो भी आपका रैशनल नंबर, टू भी एक इंटीजर है, थ्री भी एक इंटीजर, टू बाई थ्री आपका क्या है, रैशनल नंबर। देखो इसको बहुत अच्छे से समझो, ठीक है, क्योंकि रैशनल नंबर ही आपका मेन टॉपिक है जो आपको जानना है। उसके बाद हम लोग रैशनल दो रैशनल नंबर को अच्छी तरह से समझ पाएंगे तो हम लोग कोई भी दो रैशनल नंबर उसके नंबर ऑफ रैशनल नंबर निकाल सकते हैं। फिर रैशनल नंबर को नंबर लाइन में भी प्लॉट कर सकते हैं। साथ में हम लोग कोई भी दो रैशनल नंबर उसके साथ कौन सा रैशनल नंबर बड़ा है कौन सा रैशनल नंबर छोटा है वो, वो भी हम लोग जान सकते हैं। पहले रैशनल नंबर का डेफिनेशन को अच्छे से जानो, कौन कौन सा नंबर्स हैं दुनिया में, उस किसको हम लोग रैशनल नंबर बोलेंगे वो भी हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। ये आपका मेन टॉपिक है। तो हम लोग क्या देखें कि वैसा नंबर जो कि पी बाई क्यू फॉर्म में लिखा जाता है, पी और क्यू दोनों क्या होते हैं, इंटीजर होते हैं, Q not equal to zero होता है, ठीक है। क्यू आपका हर कोई इंटीजर होगा बट जीरो नहीं होगा, ठीक है। पी में हमेशा कोई भी इंटीजर हो सकता है, इस समझ में आ रहा है। तो जैसे कि एग्जाम्पल हम लोग टू बाई थ्री लिखे हैं, वो भी आपके क्या है, रैशनल नंबर है। फाइव बाई सिक्स वो भी रैशनल नंबर है, सेवन बाई एट वो भी रैशनल नंबर है। उसके बाद वन, वन भी एक रैशनल नंबर है क्योंकि वन है उसके डिनोमिनेटर में तो वन है। वन कोई भी इंटीजर ले लो, कोई भी इंटीजर आपका रैशनल नंबर होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसका डिनोमिनेटर में क्या होता है, वन होता है। हम तो सिर्फ जीरो नहीं बोले हैं ना, जीरो नहीं लेना है डिनोमिनेटर में, बट वन तो ले सकते हैं। तो उसीलिए हम लोग क्या देखें कि All integer are rational number. उसी तरह से टू, टू भी आपका क्या है, rational number है, टू के नीचे वन है, डिनोमिनेटर में क्या आपका वन है। इसी तरह से जीरो, बोल दिया जीरो आपका rational number है क्या, जीरो भी आपका ऑब्वियसली rational number है, क्योंकि जीरो के डिनोमिनेटर में आपका क्या है, वन है। मतलब डिनोमिनेटर में आपको जीरो नहीं लेना है, बट न्यूमरेटर में तो जीरो ले सकते हैं, तो जीरो भी आपका क्या है, rational number है। उसी तरह से माइनस फाइव, माइनस फाइव भी आपका rational number है, क्योंकि माइनस फाइव बाई वन। उसी तरह से माइनस थ्री, वो भी आपका rational number है, माइनस हंड्रेड वो भी आपका rational number है, टू हंड्रेड, टू भी आपका, टू हंड्रेड भी आपका rational number है। मतलब कोई भी integer, all integer are rational number, but all rational number are not integers. कैसे rational number integers नहीं है, क्योंकि टू बाई थ्री लिखे हुए, वो भी आपका क्या है, rational number है, बट इंटीजर है क्या, नहीं है। जैसे five by six, five by six एक rational number है, बट वो इंटीजर नहीं है। उसी तरह से seven by two, seven by two आपका क्या है, rational number है, बट वो इंटीजर नहीं है। थ्री बाई सेवन, वो भी आपका क्या है, rational number. Rational number क्या लिखा जाता है, पी बाई क्यू फॉर्म में लिखा जाता है। पी और क्यू दोनों क्या होते हैं, इंटीजर होते हैं, और क्यू हमेशा डिनोमिनेटर कभी भी जीरो नहीं होगा, बट कोई भी नंबर हो सकता है। जैसे कि माइनस थ्री बाई फाइव, वो भी rational number है, ठीक है। वन बाई टू, वो भी आपका rational number है। माइनस थ्री बाई फाइव या तो थ्री बाई माइनस फाइव, वो भी आपका क्या है, rationalnumbers है। तो हम लोग क्या देखें कि all integers are rational number. तो हम लोग बोल सकते हैं कि natural नंबर भी आपका rational number है, whole नंबर भी आपका rational number है, इंटीजर भी आपका rational number है, क्योंकि integers के अंदर सब आ जाते हैं ना, wholenumbers भी आ जाते हैं और natural नंबर भी आ जाते हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं कि all natural number are rational number, all whole numbers are rational numbers, तो all integers are rational numbers, but all rational number not integers, क्योंकि ये सब जो rational number है वो integers तो नहीं है। जो फ्रैक्शन में लिखा हुआ है one by two, three by seven, ये सब का rational number नहीं है। बट जितने सारे हम लोग इंटीजर देखे one two one two three, ये सब क्या है आपका rational number है, क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में आपका वन है, डिनोमिनेटर में जीरो नहीं, जीरो नहीं होगा बट वन तो हो सकता है। तो हम लोग क्या देखें कि all integers are rational numbers. उसके बाद हम लोग क्या देखें, rational number को अच्छी तरह से क्लियर हो गया ना कि rational number क्या होते हैं। अब हम लोग क्या देखेंगे कि कौन कौन सा नंबर्स हैं जो कि rational number नहीं है, तो उस नंबर्स को क्या बोलेंगे, वो आपका नेक्स्ट सब टॉपिक है irrational नंबर, ठीक है। देखो इसको आप लोगों को पढ़ना नहीं है, फिर जान लो कि आपको मान लो कि एग्जाम में दे दिए क्वेश्चन कि कौन कौन से नंबर इसमें से बताओ कौन कौन से नंबर जो है rational number है, है ना। तो बाकी जो नंबर्स है वो क्या नंबर होगा वो तो जानना है, कौन कौन सा नंबर जो है rational number नहीं है, तो उसमें से चूज करना सही रहेगा कि हम लोग कौन सा नंबर्स को rational number बोलेंगे, कौन सा नंबर्स को rational number नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग, अ, जो कि कौन सा नंबर जो कि rational number नहीं है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, irrational नंबर बोलते हैं। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, irrational नंबर बोलते हैं। तो को-, उसको हम लोग कैसे लिखते हैं, numbers which can be expressed in P by Q form, मतलब जिसको हम लोग पी बाई क्यू फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं उसको हम लोग क्या बोलेंगे, irrational नंबर बोलेंगे, ठीक है। वो आपका रैशनल नंबर नहीं है जो पी बाई क्यू फॉर्म में लिख नहीं सकते। तो क्या है, जैसे कि रूट टू, रूट टू को हम लोग लिख सकते हैं क्या पी बाई क्यू फॉर्म में? नहीं लिख सकते। तो ये क्या आपका है, ये आपका irrational नंबर में आ जाता है, ठीक है। उसी तरह से रूट थ्री, रूट थ्री भी आपका irrational नंबर है। पाई, पाई भी आपका क्या है, irrational नंबर है। क्यों इरेशनल है? क्योंकि देखो ट्वेंटी टू बाई सेवन हम लोग पाई का वैल्यू पढ़े थे, बट तो इरेशनल था, ठीक है। ये एक्चुअली एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, ये आपका एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, जस्ट डिनोशन है। तो इसीलिए हम लोग इसको किसमें लिखते हैं, पाई में लिखते हैं। पाई आपका हमेशा irrational नंबर होता है, ठीक है। इसको देख के मत मान लेना कि ये रैशनल नंबर है बोल के। पाई का, पाई अपना खुद का वैल्यू में दुनिया में जीता है, वो आपका पाई का वैल्यू क्या होता है, three point one four dot dot चलते रहेगा, ठीक है। वो हमें कभी ख़त्म नहीं होगा। ये आपका, ये हम लोग पढ़ेंगे क्लास नाइन पे जब जाएंगे, पाई को हम लोग क्यों इरेशनल बोलते हैं हम लोग अच्छी तरह से जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या देख लिए, कौन कौन सा नंबर्स इरेशनल होते हैं जो पी बाई क्यू फॉर्म में नहीं होते हैं, वो आपका रूट फॉर्म में होता है, root two, root three, pi. जैसे कि आपका रूट फोर बोल दिया, वो क्या इरेशनल होगा? नहीं होगा, क्योंकि इसको फिर इसको तोड़ना होगा, रूट फोर से तो तोड़ेंगे तो क्या निकलेगा, टू निकलेगा, टू तो आपका रैशनल नंबर है, ठीक है। जो जिसका स्क्वायर रूट निकल रहा है, ठीक है, वो आपका रैशनल नंबर होता है। जो इसका स्क्वायर रूट नहीं निकल रहा है, आपका क्या है, irrational नंबर है। हाँ, और एक चीज़, जैसे कि two point five, two point five कौन सा नंबर होगा, वो आपका रैशनल नंबर होगा, उसको हम लोग तोड़ सकते हैं two by two point five by ten, क्योंकि ट्वेंटी फाइव बाई टेन वो आपका कौन सा नंबर निकल रहा है, रैशनल नंबर निकल रहा है। जितने सारे पॉइंट नंबर्स हैं, ठीक है, वो आपका मतलब फाइनाइट मतलब डेसिमल्स नंबर, जैसे कि 2.5, ठीक है, आपका फाइन डेसिमल्स के बाद फाइनाइट नंबर्स है, तो आपका क्या हो गया, ये रैशनल नंबर हो गया। तो हम लोग समझ में आ गया कि रैशनल नंबर क्या होता है, irrational numbers क्या होता है, ठीक है। अब हम लोग क्या देखेंगे कि इसके बाद जो आपको रियल नंबर्स, रियल नंबर्स क्या होते हैं, रियल नंबर किसको बोलते हैं, रैशनल और इरेशनल मिला करके वो आपका पूरा को हम लोग क्या बोल जाते हैं, रियल नंबर बोलते हैं। रियल नंबर में आपका रैशनल भी आ जाएंगे और इरेशनल भी आ जाएंगे, ठीक है। उसी तरह से हम लोग जानेंगे कि इमेजिनरी नंबर क्या होता है। इमेजिनरी कुछ अलग होता है, जो रैशनल भी नहीं है इरेशनल भी नहीं है, ठीक है। मतलब रूट के अंदर यदि हम लोग रूट के अंदर आपके जैसे कि रूट के अंदर हम लोग माइनस टू लिख दिए तो आपको कौन सा नंबर आ जाएगा, वो इमेजिनरी नंबर आ जाएगा, ठीक है। वो हम लोग देखेंगे, वो आपके रियल नंबर्स irrational नंबर ये आपको क्लास नाइन्थ में पढ़ना है, ये आप लोगों के बाद अभी जानना नहीं है। तो आप लोगों को मेन क्या जानना था कि क्लास सिक्स में जो पढ़े हो natural numbers उसको जानना था, क्लास सेवन में आप लोग जो पढ़े हो whole numbers और integers उसको अच्छी तरह से जानना था, ये पूरा नंबर को कैसे रैशनल नंबर बोलते हैं वो आपको जानना था, ठीक है। और कौन कौन सा नंबर जो है कि आपका रैशनल नंबर नहीं है उसको क्या बोलते हैं उसको जानना था। और एक्स्ट्रा उसको जानना नहीं है क्योंकि आप लोगों को एक क्लास नाइन्थ और टेंथ में आप लोगों का रियल नंबर है, ठीक है। फिर real number, complex number, imaginary number आप लोग कहाँ किसमें पढ़ोगे, क्लास नाइन्थ और टेंथ में पढ़ोगे, ठीक है। तो हम लोग अभी स्टार्ट करते हैं इसका, इस का जो सब टॉपिक, सेकंड सब टॉपिक है आपका प्रॉपर्टीज ऑफ rationalnumbers. तो देखो प्रॉपर्टीज ऑफ rationalnumbers को जानने से पहले जो हम लोग नंबर सिस्टम में जो हम लोग natural number, whole number, integers पढ़ चुके हैं, उसका भी प्रॉपर्टीज जानना बहुत ज़रूरी है। क्यों जानना ज़रूरी है? क्योंकि rationalnumbers है, rationalnumbers में उस वही सब प्रॉपर्टीज होंगे जो हम लोग इसमें पढ़ चुके हैं, ठीक है। सेम गुण तो सेम होगा ना, कुछ थोड़ा बहुत अलग होगा, बट गुण तो क्या होगा, अलग सेम ही होगा, क्योंकि वही नंबर्स तो rationalnumbers के अंदर आ, आते हैं। तो उसी तरह से हम लोग पहले जानते हैं कि natural numbers का प्रॉपर्टीज क्या होता है। आपका सबसे पहले integers का प्रॉपर्टी जा, जान लेते हैं, ठीक है। integers का प्रॉपर्टीज क्या होता है, देखो सबसे पहले आपका कौन सा प्रॉपर्टीज है, क्लोजर प्रॉपर्टी। क्लोजर प्रॉपर्टी हम लोग किसको बोलते हैं, ये हम लोग क्लास सेवन में पढ़े हो। What is closure property? देखो कोई भी दो इंटीजर हो, मान लो एक इंटीजर है, दूसरा इंटीजर आपका बी है, ये दोनों इंटीजर के बीच में ऑपरेशन यूज करेंगे, ठीक है। वो जो वैल्यू निकलेगा सी, वो भी आपका क्या होगा, इंटीजर होगा, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोजर प्रॉपर्टी। मतलब इस ऑपरेशन के जगह हम लोग प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई और डिवीजन, ये चार ऑपरेटर यूज करें। मतलब एक मान लो एक इंटीजर का गाड़ी है, इस गाड़ी में ड्राइवर ऑपरेट कौन करता है, ड्राइवर करता है। उसी तरह से उसको, उसको कौन कौन सा ड्राइवर यूज करेंगे, वो प्लस ड्राइवर यूज करेंगे, वो माइनस, एक बार डिवीजन, दूसरा आपका मल्टीप्लाई। ये चारों ड्राइवर को रख करके देखेंगे कौन इस गाड़ी का इंटीजर की गाड़ी को अच्छे से हैंडल कर सकता है। तो उसी तरह से हम लोग जैसे कि मान लो एक आपका इंटीजर है, दूसरा आपका बी एक इंटीजर है, ये दोनों को ऐड करने पे जो जेड आपका जो एक सी आएगा वो हमेशा क्या होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए। जो जेड मीन्स क्या है पे बिलोंग्स टू जेड, मतलब हमेशा क्या बोल रहा है कि ए प्लस बी, ये जो बिलोंग्स का साइन मतलब क्या है कि वो आपका integers के अंदर होना चाहिए। यदि इसको ऐड करते हैं, दो integers को ऐड करते हैं, जो वैल्यू निकलेगा वो हमेशा इंटीजर के अंदर आएगा, ठीक है। एग्जाम्पल लेके समझ सकते हो कि वन प्लस टू, वन एक इंटीजर है, टू एक इंटीजर है, दोनों का ऐड करो तो जो वैल्यू निकल रहा है वो भी आपका क्या निकल रहा है, इंटीजर निकल रहा है, ठीक है। उसी तरह से हम लोग दो इंटीजर को जब सब्सट्रैक्शन, इसमें ऑपरेटर में सब्सट्रैक्शन साइन लगाओ, ठीक है, कोई दो इंटीजर को सब्सट्रैक्ट करो तो भी आपका क्या निकलेगा, इंटीजर निकलेगा। वन माइनस टू तो क्या निकलेगा, माइनस वन, वो भी आपका क्या है, इंटीजर ही है, ठीक है। तो हम लोग क्या देखें कि integer are close under addition, मतलब क्लोजर प्रॉपर्टी को होल्ड कर रहा है एडिशन ऑपरेटर को लेकर के। हम लोग क्या देखें, ये आप लोग क्लास सेवन में ऑलरेडी पढ़ चुके हो, ठीक है। Integer are close under subtraction, मतलब इंटीजर जो है क्लोजर प्रॉपर्टी को होल्ड कर रहा है सब्सट्रैक्शन ऑपरेटर को लेकर के। नेक्स्ट हम लोग क्या देखें कि मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन में हुआ है नहीं, जैसे कोई दो इंटीजर है उसको मल्टीप्लाई करो तो इंटीजर निकलेगा या नहीं वो चेक करो। वन और two, one into two, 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 two ही निकलेगा, one into minus five, minus five निकलेगा, वो अब आपका क्या इंटीजर है, माइनस फाइव भी एक इंटीजर है ना। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि कोई भी दो integers को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमेशा वो एक इंटीजर आ रहा है। तो हम लोग बोल सकते हैं integer are close under multiplication, ये तो हो गया। तो इंटीजर जो है क्लोजर प्रॉपर्टी को होल्ड किया कौन कौन सा ऑपरेटर को लेकर के, एडिशन ऑपरेटर को लेकर के, सब्सट्रैक्शन ऑपरेटर को लेकर के और मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर को लेकर के। अब नेक्स्ट देखेंगे डिवीजन ऑपरेटर को लेकर के होल्ड करेगा या नहीं। देखो कोई भी दो इंटीजर ले लो, आपका ए और बी, ठीक है, उसको डिवाइड करो। कोई एग्जांपल लेकर के समझ सकते हैं कि एक वन एक इंटीजर है, दूसरा आपका टू एक इंटीजर है, वन डिवाइडेड टू मतलब आपका क्या है, उसको कटेगा क्या, one by two, one by two एक इंटीजर है क्या, नहीं है। वन बाई टू हम लोग अभी क्या पढ़े, एक rationalnumbers है, इंटीजर तो नहीं बोलेंगे उसको। तो हम लोग क्या देखें कि इंटीजर जो है वो डिवीजन ऑपरेटर को लेकर के क्लोजर प्रॉपर्टी को होल्ड नहीं कर रहा है। हम क्या जानते हैं कि हमेशा होल्ड करना चाहिए, यदि एक बार होल्ड करे एक बार नहीं करे तो हम उस ऑपरेटर को लेकर के बोल नहीं बोल सकते हैं कि होल्ड करेगा बोल के। जैसे कि फोर एक इंटीजर है और टू एक इंटीजर है, इसको डिवाइड करेंगे तो आपको क्या निकलेगा, टू निकलेगा। तो टू तो एक इंटीजर निकल रहा है, हमेशा क्या उस सही हो रहा है, कोई भी दो इंटीजर को डिवाइड करें तो हमेशा वो क्या निकलना चाहिए, इंटीजर निकलना चाहिए, तभी हम लोग बोल सकते हैं इंटीजर जो होगा क्लोज अंडर डिवीजन हो सकता है। तो इसमें नहीं निकल रहा है तो इसलिए हम लोग बोल रहे हैं integers are not close under division, ठीक है, तो समझ में आ गया। अब नेक्स्ट देखते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी किसको बोलते हैं, कोई भी दो integers को ऐड करो या सब्सट्रैक्ट करो या मल्टीप्लाई करो या डिवीजन करो, ठीक है, फिर उसको इंटरचेंज करके, यदि कोई दो integers को ऐड कर रहे हैं तो इसको इंटरचेंज, जैसे कि ए प्लस बी कर रहे हैं, यदि उसको इंटरचेंज किए बी प्लस ए करेंगे तो हमेशा इक्वल होना चाहिए, ठीक है, मतलब A operation B equal to B operation A हमेशा होना चाहिए। ऑपरेशन में आपका क्या होना चाहिए, इसमें जो ऑपरेशन है उसमें प्लस माइनस डिवीजन मल्टीप्लाई चारों चीज़ रख करके देखेंगे। यदि आप लोग ए प्लस बी और बी प्लस ए इक्वल हो गया तो हम लोग बोलेंगे कि एडिशन ऑपरेटर को लेकर के कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करेगा। तो देखो सबसे पहले प्लस ऑपरेटर जो है, प्लस ऑपरेटर को लेकर के हम लोग कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को होल्ड कराएगा। जैसे कि मान लो कोई भी एग्जांपल लेकर समझ सकते हो, one plus two equal to two plus one तो होगा, तो लिख सकते हैं कि integers are commutative under addition. But one minus two और टू माइनस वन सेम होता है क्या? नहीं होता है, क्योंकि one minus two equal to minus one होता है और two minus one equal to one होता है। तो हम लोग बोलेंगे कि integers are not commutative under सब्ट्रैक्शन, ठीक है, बट एडिशन को लेकर हो गया। और मल्टीप्लाई के लिए चेक करो कि कोई भी दो इंटीजर है उसको मल्टीप्लाई करो, फिर इंटरचेंज करके मल्टीप्लाई करो, हमेशा सेम आएगा। वन इंटू माइनस फाइव और माइनस फाइव इंटू वन तो सेम आ रहा है ना, इसमें भी आपका माइनस फाइव आएगा, इसमें भी माइनस फाइव आएगा। तो हम लोग दो integers को मल्टीप्लाई करेंगे फिर इंटरचेंज करके मल्टीप्लाई करें तो हमेशा सेम आ रहा है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि integers are commutative under multiplication, ठीक है। अब उसी तरह से डिवाइड को लेकर चेक करो, डिवाइड को लेकर तो होगा ही नहीं, क्योंकि वन डिवाइडेड टू और टू डिवाइडेड वन वो कभी भी सेम नहीं होता है, तो नहीं होगा। तो क्लियर हो गया कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव किसको बोलते हैं, वो आपका किस फॉर्म में रहेगा, ए ऑपरेशन बी, आपका A operation B operation C, यदि आपका जो वैल्यू है वो हमेशा किसके साथ बराबर होना चाहिए, ए ऑपरेशन बी का सॉल्व करेंगे बाद में सी के सॉल्व करेंगे, ठीक है, वो हमेशा इसके साथ सेम होना चाहिए, ठीक है। मतलब यदि हम लोग ए प्लस ऑपरेटर यूज किए, पहले बी प्लस सी को जोड़ेंगे, बाद में जो वैल्यू निकलेगा वो ए के साथ जोड़ेंगे, वो हमेशा किसके साथ इक्वल होना चाहिए, यदि हम लोग ए प्लस बी किए बाद में सी के साथ ऐड किए तो आपका इक्वल होना चाहिए। जैसे कि एग्जाम्पल लेकर समझ लेते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल आपका क्या है, one plus two, one plus two plus three, ठीक है, इक्वल टू आपका होगा one plus two plus three, हो गया क्या, चेक करो, चेक करो हो गया नहीं, क्योंकि टू प्लस वन जो है आपका, जैसे कि अभी मैं आप मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि one plus two plus three equal to one plus two plus three, ठीक है, तो हमेशा इक्वल होंगे क्योंकि two plus three five, five plus one six हो रहा है, हो रहा है ना, वन प्लस फाइव, इसमें टू प्लस वन कितना आ रहा है, थ्री प्लस थ्री कितना हो जाएगा सिक्स, तब भी इक्वल होंगे। तो हम लोग बोल सकते हैं कि इंटीजर जो है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करेगा कब, एडिशन ऑपरेटर को लेकर के। Integers are associative under addition. अब देखो सब्सट्रैक्शन, देखो जबकि हम लोग कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को होल्ड नहीं किया तो हम लोग कैसे बोल सकते हैं कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करेगा, कि कोई भी दो इंटीजर जब सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो, तो उसमें माइनस प्लस का तो फर्क आ सकता है, जैसे one minus two minus three, check कर सकते हो एग्जाम्पल में, ठीक है, यही एग्जाम्पल लेकर के माइनस ऑपरेटर को लेकर चेक करो, one minus two minus three, one minus two minus three, ठीक है, तो आपको टू माइनस थ्री कितना हो जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, वन माइनस वन जीरो आ गया, इसमें one minus two equal to one, two minus one plus one आ गया ना, प्लस टू आ गया इसमें वैल्यू, इसमें कितना आएगा आपका one minus two minus one minus one minus three minus four आ जाएगा। तो दोनों सेम है क्या, सेम नहीं है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि integers are not associative under subtraction, ठीक है, क्लियर हो गया। उसी तरह से मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन ऑपरेटर को लेकर के आपका होल्ड होगा, इंटीजर जो है मल्टीप्लाई ऑपरेटर को लेकर होल्ड होगा, क्योंकि आपका एस कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करता था, इसीलिए आपका एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को भी होल्ड करेगा। एग्जाम्पल लेकर समझ सकते हो, one into two into three, ठीक है। हम लोग अभी क्या देखें कि one into two into three, ठीक है, वही सेम एग्जाम्पल लेके समझ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो आप लोग, अपने मर्जी से कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो। तो टू इंटू थ्री कितना आ रहा है, वन इंटू सिक्स, तो आपका वैल्यू कितना आएगा, सिक्स आएगा। वन इंटू टू कितना आएगा, टू इंटू थ्री, आपका कितना आ गया, सिक्स। तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल होंगे, तो हम लोग बोल सकते हैं कि कोई भी इंटीजर लेंगे वो यदि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में रखेंगे और इसमें आपका मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर ले रखेंगे तो हमेशा क्या होगा, होल्ड करेगा। तो हम लोग बोल सकते हैं कि integers are associative under multiplication. तो क्लियर हो गया, मतलब इसको लेके होल्ड किया और इसको लेके होल्ड किया, और आपका सब्सट्रैक्शन को लेके होल्ड नहीं किया। अब हम लोग देखेंगे डिवीजन, डिवीजन को लेके तो होल्ड नहीं करेगा क्योंकि आपका रैशनल नंबर फॉर्म हो जाएगा इसमें और इक्वल भी होंगे नहीं, ठीक है, ये तो आप लोग जानते हो। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को जानने से पहले हम लोग आइडेंटिटी को जान लेते हैं, ठीक है। एडिटिव आइडेंटिटी क्या होता है और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होता है। देखो हमेशा कोई भी नंबर्स, कोई भी इंटीजर हो, कोई भी नेचुरल नंबर हो, कोई भी होल नंबर, उसका एडिटिव आइडेंटिटी क्या होता है, जीरो होता है। क्यों जीरो को हम लोग एडिटिव आइडेंटिटी बोलेंगे? क्योंकि कोई भी इंटीजर है उसको यदि जीरो के साथ ऐड करेंगे फिर से वही नंबर वापस आ जाएगा। तो हम लोग वही मान लो कोई भी इंटीजर है, उस इंटीजर के साथ क्या नंबर ऐड करेंगे कि वही इंटीजर फिर से वापस आ जाएगा। क्या ऐड करेंगे, जीरो ऐड करेंगे। तो जीरो ही हमेशा क्या होता है, आइडेंटिटी नंबर है। जीरो को हम लोग क्या बोलेंगे, एडिटिव आइडेंटिटी बोलेंगे, ठीक है। मतलब आपका कि फाइव, फाइव प्लस जीरो तो आपका क्या हो गया, फाइव हो गया। तो जीरो हमेशा क्या है, एडिटिव आइडेंटिटी है। माइनस सेवन, माइनस सेवन के साथ क्या ऐड करेंगे, माइनस सेवन फिर से मिलेगा, जीरो ऐड करेंगे, ठीक है। जीरो हमेशा हमेशा कोई भी integers के लिए जीरो आपका क्या है, एडिटिव आइडेंटिटी है, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है कि एक माइनस फाइव है, उसका एडिटिव आइडेंटिटी क्या होगा, जीरो ही होगा। देखो एडिटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी कभी चेंज नहीं होता है, वो आपका रैशनल नंबर में भी आपका एडिटिव आइडेंटिटी क्या होगा, जीरो होगा। उसी तरह से रैशनल नंबर में देख, इन मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी को देखते हैं, ऐसा कौन सा नंबर है, कोई भी integers के साथ मल्टीप्लाई करो फिर से वही इंटीजर वापस आ जाएगा। वन, वन माइनस फाइव करेंगे तो माइनस फाइव मिलेगा, वन इंटू थ्री करेंगे तो थ्री मिलेगा। तो वन आपका क्या है, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है, ठीक है। तो हम लोग ये भी देख लिए कि integers का जो आइडेंटिटी होता है वो आपका क्या होता है, जीरो को हम लोग क्या बोलते हैं, एडिटिव आइडेंटिटी बोलते हैं, वन को हम लोग क्या बोलते हैं, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी बोलते हैं। देखो रैशनल नंबर में भी वही सेम होगा, जीरो आपका रैशनल नंबर का एडिटिव आइडेंटिटी है, वन जो है रैशनल नंबर का मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है। वो हम लोग पढ़ेंगे रैशनल नंबर में जो इसका प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे तो ये चीज़ हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो इंटीजर का जो प्रॉपर्टीज है उसको तो समझ में आ गया, ठीक है। इंटीजर में जो क्लोजर प्रॉपर्टी है कौन कौन सा ऑपरेटर को लेकर होल्ड किया, प्लस माइनस और मल्टीप्लाई, बट डिवीजन को लेकर होल्ड नहीं किया। और कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को कौन कौन सा ऑपरेटर लेकर होल्ड किया, प्लस और मल्टीप्लाई, बट सब्सट्रैक्शन और डिवीजन लेकर होल्ड नहीं किया। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को प्लस और मल्टीप्लाई दोनों ऑपरेटर को लेकर के एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड किया, बट माइनस जो है होल्ड नहीं, माइनस और डिवीजन दोनों ऑपरेटर से एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड नहीं हुआ। अब हम लोग क्या देखें, distributive property. Distributive property main है, किसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी? कोई भी दो integers को ऐड किए, कोई भी दो इंटीजर से कि वन प्लस टू, ठीक है, ऐड किए, यदि उसको हम लोग थ्री के साथ मल्टीप्लाई करते हैं वो हमेशा क्या वैल्यू के इक्वल होना चाहिए, three into one plus three into two के बराबर होना चाहिए। तो ये इसको हम लोग बोलते हैं क्या, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। मतलब इसको वन के साथ एक बार मल्टीप्लाई करेंगे, एक बार टू के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड करेंगे, जो वैल्यू होगा इसी को हम लोग डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी बोलते हैं। उसमें तो वही बोला है, देखो ये जो है बी प्लस सी को ऐड करा है तो एक बार ए और बी के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है, एक बार ए सी के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है, तो आपका इक्वल होना चाहिए, मतलब एक बार बी के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है, एक बार सी के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है, ठीक है। तो देखो सेम हो रहा है क्या, three into one three plus five, three into two six, six three nine, ठीक है, two plus one three, three into three आपका क्या निकल रहा है, नाइन निकल रहा है, तो वैल्यू सेम है। इसी को हम लोग डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी बोलते हैं। Distributive property under addition over multiplication, ठीक है, मतलब अंडर एडिशन ओवर क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन होगा। उसी तरह से दो इंटीजर को सब्सट्रैक्ट करेंगे, उसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमेशा इसका अलग अलग मल्टीप्लिकेशन का सब्सट्रैक्शन बराबर होगा, ठीक है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, distributive property under subtraction over multiplication, ठीक है, बट डिवीजन डिवीजन और मल्टीप्लाई को लेकर के नहीं होगा, नॉट एप्लीकेबल होता है, ठीक है। ये हम लोग समझ में आ गया, इसको समझ में आ गया ना सब्सट्रैक्शन को लेके। जैसे एग्जांपल ले सकते हो, वन माइनस टू, माइनस रख दोगे तो इसमें माइनस आ जाएगा, थ्री इंटू वन और थ्री इंटू टू का माइनस हो जाएगा। देखो वन माइनस टू क्या, वन माइनस वन होता है तो वैल्यू माइनस थ्री आता है, तो इसमें मल्टीप्लाई करो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो अब तब भी इसका माइनस थ्री वैल्यू आएगा। तो क्लियर हो गया। तो आई होप इस जो integers का जो प्रॉपर्टीज है उसको समझ में आ गया होगा, क्योंकि आपका ये मेन था।
अब हम लोग देखेंगे कि होल नंबर का प्रॉपर्टी क्या होता है। देखो होल सेम प्रॉपर्टी जो होता है वो सेम होता है, हर एक चीज़ का प्रॉपर्टी हम लोग सेम होता है, बट कुछ कुछ ऑपरेटर को लेकर के वो होल्ड नहीं करता है, वो तो है, ठीक है। सब में जैसे कि इंटीजर में जो प्रॉपर्टी पढ़े वो हम लोग होल नंबर में भी वही सेम प्रॉपर्टीज पढ़े हैं, ठीक है, और रैशनल नंबर में भी वही सेम प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, बट वो देखेंगे कि कौन कौन सा ऑपरेटर को लेकर के वो होल्ड कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। But additive identity, multiplicative identity और एडिटिव इनवर्स और मल्टीप्लिकेटिव, देखो एक चीज़ हम लोग को छूट गया था कि एडिटिव इनवर्स, integers का इनवर्स प्रॉपर्टी वो हम लोग को छूट गया था। इनवर्स प्रॉपर्टी लिख लो इसको। इनवर्स प्रॉपर्टी क्या होता है कि कोई भी एक इंटीजर है उसके साथ क्या ऐड करेंगे कि एक एडिटिव आइडेंटिटी में मिलेगा। क्या ऐड करेंगे बताओ? Minus a, minus a add करेंगे ना तो उसका एडिटिव आइडेंटिटी क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा। उसी तरह से पूछेगा फाइव का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, फाइव का क्या होगा? माइनस फाइव। माइनस फाइव किसका एडिटिव इनवर्स है? इस फाइव का एडिटिव इनवर्स, तभी जीरो मिल रहा है। यदि हम लोग को पूछेगा माइनस सेवन, माइनस सेवन का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? प्लस सेवन होगा, जीरो आना चाहिए, ठीक है। उसके साथ क्या ऐड करेंगे? जीरो आना चाहिए, तभी उसको एडिटिव इनवर्स बोलेंगे। एडिटिव इनवर्स वर्ड देखो, ठीक है। उसी तरह से मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, तो इसमें लिख सकते हो seven is a additive inverse of minus seven, ठीक है। सेवन किसका एडिटिव इनवर्स है? माइनस सेवन का। वो हम लोग रैशनल नंबर में भी पढ़ेंगे, ठीक है। ये सेम प्रॉपर्टी होता है, सेम चीज होता है रैशनल नंबर में भी, एडिटिव इनवर्स और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, एडिटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है। देखो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जैसे कि टू, टू के साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे कि वन आएगा, मतलब वन को हम लोग क्या बोलते हैं, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी बोलते हैं ना। तो हमेशा टू के साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी निकलना चाहिए। वन बाई टू करेंगे ना तो वन बाई टू जो है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ किसका, टू का। टू का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो गया, वन बाई टू हो गया, मतलब उसका रेसिप्रोकल करके तभी तो वन आ रहा है। तो पूछा जाए एक रैशनल नंबर दे दे तो आपका जैसे कि माइनस फाइव दे देगा, ठीक है। माइनस फाइव आपका इंटीजर है, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, वन बाई माइनस फाइव, तभी आपको वन आएगा, ठीक है। अब देखो यदि रैशनल नंबर का बात करें कि two by three, two by three एक रैशनल नंबर है, अब हम लोग रैशनल नंबर में ये पच्चीस पढ़ेंगे, उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, थ्री बाई टू होगा, ठीक है, तब ना वन आ रहा है, इसका रेसिप्रोकल कर देंगे तभी उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकाल सकते हैं। और टू बाई थ्री का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस टू बाई थ्री होगा। ये तो क्लियर हो गया। देखो होल नंबर में भी वही सेम प्रॉपर्टीज पढ़े हैं, क्लोजर प्रॉपर्टी, कोमुटेटिव, एसोसिएटिव और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। इसमें सिर्फ सब्ट्रैक्शन और डिवीजन ऑपरेटर को लेकर होल्ड नहीं करेगा, क्योंकि दो होल नंबर को जो सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमेशा होल नंबर तो नहीं आता है, वो भी इंटीजर भी आ सकता है। तो इसीलिए सब्ट्रैक्शन ऑपरेटर और मल्टी डिवीजन ऑपरेटर को लेकर के वो होल्ड नहीं करेगा क्लोजर प्रॉपर्टी को। मतलब whole numbers are close under addition and multiplication but not close under subtraction and division, ठीक है। तो क्लियर हो गया। अब हम लोग क्या देखें नेक्स्ट, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव में भी आपका सब्ट्रैक्शन और डिवीजन को लेकर होल्ड नहीं करेगा, ठीक है। Whole numbers are commutative under addition और multiplication but not commutative under subtraction और डिवीजन, ठीक है। तो हम लोग ये भी देख लिए थे। एसोसिएटिव में भी क्या है आपका, सब्ट्रैक्शन और डिवीजन ऑपरेटर को लेकर होल्ड नहीं करेगा, बट एडिशन और मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर को लेकर के होल्ड करेगा। उसी तरह से डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में जो आपका इंटीजर में हुआ सेम इसमें भी हो गए, ठीक है। सिर्फ इस यहाँ पे होल नंबर का यूज करके डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को सॉल्व करते हैं। तो I hope ये जो नंबर सिस्टम का जो प्रॉपर्टीज है उसको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अभी हम लोग क्या देखेंगे कि रैशनल नंबर का प्रॉपर्टी, रैशनल नंबर का गुण क्या होता है, ठीक है। वही सेम प्रॉपर्टी इसमें भी होगा बट उसमें थोड़ा बहुत चेंजेज होंगे कि जो आपका कौन कौन सा ऑपरेटर को लेकर के होल्ड नहीं करेगा करेगा हम लोग देखें। देखो जो इंटीजर में किया रैशनल नंबर में भी वही आपका इंटीजर, वही आपका रैशनल नंबर में भी वही ऑपरेटर को लेकर के होल्ड करेगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले नंबर लाइन, नंबर लाइन किसको बोलते हैं, जैसे कि कोई भी रैशनल नंबर है उस रैशनल नंबर को नंबर लाइन में प्लॉट करते हैं। जैसे आपका ये नंबर लाइन है, ये क्या है, हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल लाइन पे हम लोग प्लॉट करेंगे कोई भी रैशनल नंबर को, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, नंबर लाइन बोलते हैं। जैसे आपका integers को नंबर लाइन तो जानते हैं, जैसे zero one two three, zero के लेफ्ट तक आपका इनफाइनाइट तक जाता है, जीरो के राइट तक आपका इनफाइनाइट तक जाता है, पॉजिटिव नंबर्स होते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, integers का नंबर लाइन। उसी integers का नंबर लाइन पे ही हम लोग रैशनल नंबर को प्लॉट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आप मान लो कि जीरो है और वन है, इधर आपका माइनस वन है। अब बताओ माइनस वन बाई टू कहाँ पे होगा, जीरो और माइनस वन के बीच होगा, और यहाँ पे एक पॉइंट दे देंगे, ये नंबर्स क्या होगा आपका माइनस वन बाई टू होगा, ठीक है। वन बाई टू रहेगा तो जीरो और वन के बीच होगा, वो आपका वन बाई टू होगा। उसी तरह से हम लोग ये देखेंगे, ठीक है। ये बाद में आपका इस प्रॉपर्टीज को जानने के बाद हम लोग नंबर लाइन में कोई भी रैशनल नंबर है उसको नंबर लाइन में कैसे प्लॉट करते हैं, कैसे दिखाते हैं, उसको अच्छी तरह से समझेंगे, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं कि रैशनल नंबर का प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो इसमें जो सबसे पहला प्रॉपर्टी है क्लोजर प्रॉपर्टी, कि कोई भी दो रैशनल नंबर को ऐड करते हैं तो हमेशा वो क्या निकलता है, रैशनल नंबर निकलता है। तो हम लोग क्या बोलते हैं कि rational number are close under addition.
एग्जाम्पल लेके समझ सकते हो, वन बाई टू और थ्री बाई फाइव, ये दो को ऐड करो तो जो वैल्यू निकलेगा वो क्या रैशनल नंबर निकल रहा है, निकलेगा, हमेशा ही निकलेगा, ठीक है। तो rational number are close under addition. उसी तरह से दो रैशनल नंबर को जब सब्सट्रैक्ट करते हैं तो हमेशा आपका क्या निकलता है, रैशनल नंबर ही निकलता है। तभी हम लोग बोल सकते हैं कि rational number close under subtraction. उसी तरह से कोई भी दो रैशनल नंबर उसको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमेशा वो क्या निकलता है, रैशनल नंबर निकलता है। एग्जाम्पल लेके समझ सकते हो, ठीक है, सेम एग्जाम्पल ले सकते हो, आपके मर्जी से कोई भी एग्जाम्पल लेके समझ सकते हो, ठीक है। अब मेन आता है जो इंटीजर में नहीं होता था कि डिवीजन ऑपरेटर को लेकर के होल्ड करता था या क्लोजर प्रॉपर्टी नहीं करता था, उस अब लेकिन करेगा। देखो मान लो एक रैशनल नंबर है वन, दूसरा नंबर है टू, जब इसको डिवाइड कर रहे हैं वन बाई टू आ रहा है, वो भी आपका रैशनल नंबर आ रहा है ना, आ रहा है वन बाई टू, बट वो इंटीजर नहीं था। तो हम लोग क्या बोलते हैं कि rational number are close under division, ठीक है। तो समझ में आ गया कि रैशनल नंबर जो होगा वो क्लोज्ड होगा डिवीजन ऑपरेटर को लेकर के। तो ये चीज़ जो चीज़ हम लोग इंटीजर में पढ़े हैं वो सेम चीज़ इसमें भी पढ़ना है, सिर्फ एक्स्ट्रा क्या बढ़ गया कि डिवीजन ऑपरेटर को लेकर के क्लोजर प्रॉपर्टी को होल्ड किया। वो कैसे होल्ड किया वो हम लोग एग्जाम्पल लेकर के बना सकते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल लेकर के समझ सकते हैं। जैसे वहाँ पे एग्जाम्पल लिए थे वन डिवाइड टू, तो वन बाई टू आता था, वो जो कि रैशनल इंटीजर नहीं होता था, बट वन डिवाइडेड टू आपका रैशनल नंबर तो होगा। जैसे कि आपका होल नंबर पे सब्सट्रैक्शन ऑपरेटर को लेकर होल्ड नहीं करता था, बट इंटीजर पे सब्सट्रैक्शन ऑपरेटर को लेकर होल्ड किया। क्यों होल्ड किया? क्योंकि कोई भी दो इंटीजर है उसको सब्सट्रैक्ट किए तो इंटीजर निकलता था, बट दो इंटी दो होल नंबर को जब सब्सट्रैक्ट करते तो होल नंबर तो नहीं निकलता था। क्लियर है ना? तो उसी तरह से दो रैशनल नंबर को जब डिवाइड कर रहे हैं तो हमेशा का रैशनल नंबर नहीं निकलेगा, ठीक है। तो ये तो क्लियर हो गया। अब कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, कम्यूटेटिव क्या प्रॉपर्टी क्या बोलता है, कोई भी दो रैशनल नंबर है उसके बीच में ऑपरेटर लगाते हैं और इसको इंटरचेंज करके ऑपरेटर लगाते हैं तो सेम होना चाहिए। देखो जो चीज़ हम लोग इंटीजर में पढ़े हैं वही सेम इसमें भी देखेंगे, ठीक है। जब प्लस करके दो रैशनल नंबर को ऐड करेंगे फिर उसको इंटरचेंज करके ऐड करेंगे तो हमेशा सेम होगा, बट सब्सट्रैक्शन में तो सेम नहीं होगा। कोई भी दो रैशनल नंबर है उसको सब्सट्रैक्ट करके करेंगे फिर उसको इंटरचेंज करके सब्सट्रैक्ट करेंगे, एक तो प्लस आएगा तो एक तरफ माइनस आ सकता है, साइन का चेंज हो सकता है, कुछ भी वैल्यू आ सकता है, ठीक है, तो हमेशा इक्वल नहीं होगा। बट डिवीजन के लिए, मल्टीप्लाई के लिए आपका इक्वल होगा। कोई दो रैशनल नंबर है उसको मल्टीप्लाई करेंगे फिर उसको इंटरचेंज करेंगे तो आपका हमेशा क्या होना चाहिए, इक्वल होगा। जैसे कि वन मल्टीप्लाई टू और थ्री बाई फाइव, तो हमेशा क्या होना चाहिए, थ्री बाई फाइव और वन बाई टू हमेशा क्या होगा, इक्वल होंगे, ठीक है। मतलब थ्री बाई टेन, इसका वैल्यू क्या आ रहा है, थ्री बाई टेन आ रहा है, तो इक्वल हो रहा है। बट डिवीजन के लिए डिवीजन ऑपरेटर को लेकर के होल्ड नहीं करेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या देखें कि rational number are commutative under addition and multiplication, ठीक है, बट Rational number are not commutative under subtraction and division, ठीक है, ये तो हम लोग देख लिए। सबसे पहले क्या देखे थे कि rational number are close under addition, subtraction, multiplication and division. इसमें चारों ऑपरेटर को लेकर के क्लोजर प्रॉपर्टी को होल्ड कर रहा है, बट कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में रैशनल नंबर एडिशन और मल्टीप्लिकेशन को ही लेकर के होल्ड कर रहा है, बट डिवीजन और सब्सट्रैक्शन, सब्सट्रैक्शन को लेकर के होल्ड नहीं कर रहा है। उसी तरह से एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में भी आपका एडिशन और मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर को लेकर के होल्ड करेगा, सब्सट्रैक्शन और डिवीजन ऑपरेटर को लेकर के होल्ड नहीं करेगा, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि rational number are associative under addition और multiplication, but rational number are not associative under subtraction and division, ठीक है। इसको तो समझ में आ गया। मैं जब बोर्ड में पढ़ाऊंगा और अच्छे से इसको क्लियर करके समझाऊंगा, ठीक है। यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ रहा है। नेक्स्ट हम लोग डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में क्या बोल रहा है कि कोई भी दो रैशनल नंबर है, कोई भी तीन रैशनल नंबर यहाँ पे बात कर रहे हैं कि तीनों रैशनल नंबर में से दो रैशनल नंबर को ऐड किए, तीसरा को मल्टीप्लाई किए, ठीक है। वो हमेशा क्या होना चाहिए, जैसे कि हम लोग अभी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में क्या पढ़े थे, बी प्लस सी किए और ए और बी के साथ मल्टीप्लाई किए और ए सी के साथ मल्टीप्लाई करके फिर ऐड करें, तो हमेशा क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। एग्जाम्पल लेकर के समझे इतना इंटीजर में, उसी तरह से रैशनल नंबर में भी एग्जाम्पल लेकर के समझेंगे तो क्या होगा आपका, इस प्रॉपर्टी को होल्ड करेगा, मतलब rational number are distributive under addition over multiplication, ठीक है। उसी तरह से rational numbers are, rational number are distributive under subtraction over multiplication. उसी तरह से सब्सट्रैक्ट, सब्सट्रैक्ट दो रैशनल नंबर को सब्सट्रैक्ट करेंगे, बाद में हम लोग क्या करेंगे, वो दो रैशनल नंबर को ए बी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और सी के साथ मल्टीप्लाई करने पे इक्वल होंगे, मतलब rational number are distributive under subtraction over multiplication, ठीक है। बट मल्टीप्लाई और डिवीजन में अप्लीकेबल नहीं होता, ठीक है, क्योंकि इसमें तो दोनों ऑपरेटर एक साथ यूज होता है डिस्ट्रीब्यूटिव में। ये तो यहाँ तक समझ में आ गया। अभी देखो एक चीज़ यहाँ पे अभी बताया हूँ कि एडिटिव आइडेंटिटी मतलब identity property, identity rational number का आइडेंटिटी प्रॉपर्टी होता है और इनवर्स प्रॉपर्टी भी होता है। मतलब आइडेंटिटी प्रॉपर्टी में दो आइडेंटिटी जानना है आपका, एडिटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, दो आइडेंटिटी जानना है आपका, ठीक है। किसमें, identity property, identity, identity property में आपको दो आइडेंटिटी जानना है आपका, एडिटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। एडिटिव आइडेंटिटी क्या होता है आपका, जीरो होता है, जो इंटीजर में होता है वही उसमें होगा। और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी आपका क्या होता है, वन होता है। Zero is a additive identity of rational number, one is a multiplicative identity of rational number, ठीक है, वो भी समझ में आ गया। उसी तरह से जो इंटीजर में पढ़े हैं कि एडिटिव इनवर्स और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, इसमें भी वही सेम चीज़ होता है कि आपका कोई भी रैशनल नंबर है टू बाई थ्री,
इसका एडिटिव इनवर्स कैसे निकालेंगे कि इसको क्या ऐड करेंगे कि जीरो आएगा, एडिटिव आइडेंटिटी आएगा, माइनस टू बाई थ्री करेंगे तो इसका जो पॉजिटिव नंबर होगा तो नेगेटिव होगा, नेगेटिव नंबर हो तो पॉजिटिव रैशनल नंबर होगा, ठीक है। तो यही उसका क्या हो गया, आपका एडिटिव इनवर्स निकाल सकते हैं। तो उसी तरह से मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कैसे निकालेंगे कि जैसे कि टू बाई थ्री, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, इसके साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी निकलेगा। थ्री बाई टू करेंगे, थ्री बाई थ्री कट गया, टू टू कट गया, तो आपका क्या निकला, वन निकला। तो थ्री बाई टू किसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है, टू बाई थ्री का, ठीक है। तो जब हम लोग इसको बोर्ड में पढ़ेंगे तो और अच्छी तरह से क्लियर करेंगे। I hope properties of rational number सबको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में रैशनल नंबर को कैसे नंबर लाइन में प्लॉट करते हैं वो देखेंगे। साथ में हम लोग क्या देखेंगे नेक्स्ट क्लास में कि रैशनल, कोई भी दो रैशनल नंबर है उसके बीच में नंबर ऑफ रैशनल नंबर कैसे निकालते हैं, ठीक है। I hope जितने सारे नंबर सिस्टम है, नंबर जो आपका natural number, integers, whole number, उसका प्रॉपर्टीज़ को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। साथ में रैशनल नंबर के प्रॉपर्टीज़ को अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। थैंक यू दोस्तों।